L M ten versus L M ten, Croatia versus Argentina. सुनने में बहुत अजीब लग रहा है बट हाँ सेमीफाइनल में यही दोनों टीमें भिड़ रही हैं और आज इस इस वीडियो में हम इन दोनों टीमों पर बात करेंगे, कितनी इनकी पॉसिबिलिटी है, क्या हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं इन दोनों टीमों से और ये दोनों टीमें आखिर हमें आज कैसा फुटबॉल प्रेजेंट कर सकती हैं और इन दोनों में से कौन आखिरकार ज़्यादा डिजर्व करता है, या फिर मैं ये कहूँ कौन ज़्यादा चांसेस रखता है वर्ल्ड कप के फाइनल में अपनी जगह बनाने का। बट वीडियो में आगे जाने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूं Trago एप्लीकेशन के बारे में। Trago एक ओपिनियन ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म ऐप है जहां पर आप सिंपल येस और नो में आंसर करके अपना ओपिनियन रजिस्टर करके पैसे कमा सकते हैं। तो आज का Trago पर ट्रेंडिंग क्वेश्चन है, क्या अर्जेंटीना क्रोएशिया को हरा पाएगी सेमीफाइनल में? तो मैंने येस पर क्लिक करके अपना इन्वेस्टमेंट डाल दिया है और मैंने कॉम्पिटिशन में पार्टिसिपेट कर लिया है। अगर मैच के बाद अर्जेंटीना जीत जाती है तो मैं अपना विनिंग अमाउंट यूपीआई के थ्रू विड्रॉ कर सकता हूं। आप भी Trago पर जाकर सिंपल येस और नो में आंसर करके अपने लिए ढेर सारा पैसा कमा सकते हैं, जिसकी डाउनलोड लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी है। उसके साथ ही साथ आप Trago के व्हाट्सएप ग्रुप का भी हिस्सा बन सकते हैं अगर आप मेरे लिंक के थ्रू Trago को डाउनलोड करेंगे। अगर आप मेरा कूपन कोड MU25 use करेंगे तो आपको पच्चीस रुपीस तक का कैशबैक भी मिलेगा अपने Trago वॉलेट में, जिसको आप कंपटीशन में पार्टिसिपेट करने के लिए यूज कर सकते हैं। और उसके बाद आप इनका व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। लास्ट कॉन्टेस्ट के विनर हैं राजा सिंह, जिन्होंने एक रियलमी का फ़ोन भी जीता है क्योंकि उन्होंने लास्ट कॉन्टेस्ट में मैक्सिमम प्रॉफिट अर्न किया था। तो आप भी जीत सकते हैं एक रियलमी का स्मार्टफोन अगर आज के कंपटीशन में आप मैक्सिमम अर्निंग हासिल करते हैं तो। तो आज ही जाइए Trago एप्लीकेशन पर और अपना लक आजमाकर पैसा जीतना शुरू करिए। तो देखो यार, जैसा अभी तक सफ़र रहा है अर्जेंटीना का, बहुत ही उतार चढ़ाव वाला सफ़र रहा है। पिछले गेम में ऑलरेडी आपने देख लिया कि ऑलमोस्ट देख लिया, नॉट ऑलरेडी देख लिया, ऑलमोस्ट देख लिया कि अर्जेंटीना ने अपने फैंस के गोटे सुखा दिए थे। भाई जो चीज़ें लटकनी चाहिए थी वो छाती तक आ रही थी। एंड क्रोएशिया ने वहीं सबके होश उड़ा दिए ब्राज़ील को एलिमिनेट करके। हम सबकी एक्सपेक्टेशन ये थी कि इस वर्ल्ड कप का सेमीफाइनल जो होगा वो ब्राज़ील वर्सेस अर्जेंटीना का होगा, लेकिन क्रोएशिया ने एक बार फिर ये प्रूव कर दिया कि इस वर्ल्ड कप की कहानी आप नहीं लिख रहे हो। प्रेडिक्शंस प्रेडिक्शन जितने भी बनाए हैं, चाहे जिसने भी बनाए हो, सब चूल्हे में गए। यहाँ पर हो वही रहा है जो मैच डे पे वो करके दिखा रहे हैं। तो यार आज के मैच में messi पे सारी दुनिया की निगाहें होंगी क्योंकि ये उनका आखिरी चांस है वर्ल्ड कप के फाइनल में जगह बनाने का, वर्ल्ड कप की ट्रॉफी जीतने का। लूका modric अगर क्रोएशिया को फाइनल में लेकर जाते हैं तो उनका ये दूसरा वर्ल्ड कप का फाइनल होगा और दूस-, मतलब लगातार दूसरा फाइनल होगा। और अगर वहां से फ्रांस क्वालिफाई करके आती है तो वर्ल्ड कप के फाइनल की जो हाइप होगी वो अलग लेवल की होगी।
तो आखिरकार हम एक्सपेक्ट क्या कर सकते हैं? तो पहले थोड़ा ना हिस्ट्री पे नज़र मारते हैं कि आखिरकार इन दोनों टीमों की हिस्ट्री क्या रही है, इन दोनों टीमों का सफ़र कैसा रहा है वर्ल्ड कप में। तो ये इनकी तीसरी मुलाकात है वर्ल्ड कप में। 1998 में ये पहली बार टकराए थे आपस में और वहाँ पर अर्जेंटीना ने वन नील की विक्ट्री हासिल की थी। वहीं 2018 में क्रोएशिया ने बदला लिया था और तीन नील की शिकस्त दी थी अर्जेंटीना को, और उसके बाद ये तीसरी बार टकराएंगे। तो थोड़ा सा जैसे सलाह ने कहा था ना, we have a score to settle, तो स्कोर सेटल करना चाहिए अर्जेंटीना और करना भी चाहिए, क्योंकि अगर अब नहीं किया तो फिर आप घर जाते देखोगे नेमार और रोनाल्डो की तरह। अगर मैं इस वर्ल्ड कप की कहानी देखूं तो Messi already red hot form में है, चार गोल स्कोर कर चुके हैं, दो असिस्ट दे चुके हैं, गोल्डन बूट की रेस में है, गोल्डन बॉल की रेस में है। अगर मैं लूका modric की टीम की बात करूं तो लूका modric नंबर्स में डोमिनेट कर रहे हैं। क्रोएशिया की टीम ने ब्राजील जैसी टीम के अगेंस्ट बॉल प्रोग्रेशन में डोमिनेट किया, इंटरसेप्शन में डोमिनेट किया, फाइनल थर्ड में पासेस में डोमिनेट किया। उसके अलावा अगर मैं बात करूं डिफेंसिव वर्क रेट में तो एरियल डुअल्स में उन्होंने ब्राज़ील की टीम को आउटक्लास किया था, फिजिकलिटी में ब्राज़ील की टीम को आउटक्लास किया था, नेमार, कैसेमीरो जैसे बड़े-बड़े नामों को रोक कर रखा था। तो इस मैच में अर्जेंटीना आसान विक्ट्री अगर सोच के आ रही है कि वो जीत मतलब हासिल कर लेंगे, तो that is not the case, क्योंकि उनकी बैकलाइन जो है जोस्को ग्वार्डियोल, बर्ना सोसा, लॉवरन और योर्नाचोविच की, वो बहुत ही शानदार है। उनका कीपर भाई पता नहीं क्या खाकर उतरता है आजकल मैच में, वो लिवाकोविच अलग ही तरह की फॉर्म में चल रहा है। ऐसा नहीं है कि अर्जेंटीना के, का डिफेंस जो है वो स्ट्रांग नहीं, अर्जेंटीना का जो गोलकीपर है वो स्ट्रांग नहीं है। दोनों ही अपना पिछला मैच पेनल्टी शूटआउट में जीत कर आए हैं, जहां पर आसानी से जीत लेना चाहिए था अर्जेंटीना को नीदरलैंड्स के अगेंस्ट, वहां उन्होंने टू टू करवा कर आखिरी में एमी मार्टिनेज के भरोसे छोड़ दिया पूरा गेम कि अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों। और वहीं क्रोएशिया तो अपने पिछले दोनों गेम ही पेनल्टी शूटआउट में जीत कर आई है, चाहे वो जापान की बात हम करें या फिर हम ब्राज़ील की बात करें। यहाँ पर क्रोएशिया का रिकॉर्ड अगर पेनल्टी शूटआउट में गेम जाता है तो बहुत ही शानदार है, क्योंकि उन्होंने उन्होंने अभी तक चार पेनल्टी शूटआउट खेले और चार के चार में उन्होंने जीत हासिल की है। उनसे ज़्यादा पेनल्टी शूटआउट जीतने वाली टीम कोई और नहीं, अर्जेंटीना ही, जिन्होंने पांच, पांच बारी जीता है पेनल्टी शूटआउट। उसके अलावा अगर मैं पिछले रिकॉर्ड की बात करूं, पिछले तेरह गोल जो अर्जेंटीना ने कंसीड किए उसमें से बारह गोल उन्होंने सेकेंड हाफ में कंसीड किए हैं, तो आसान नहीं रहा है ये। एंड पांच में से पिछले जो चार नॉकआउट फिक्सचर्स हैं क्रोएशिया के, वो एक्स्ट्रा टाइम में गए हैं। तो आप समझ सकते हो कि क्रोएशिया कैसी टीम है, क्या वो डिफेंसिव सेटअप लेकर चलते हैं, क्या उनका अप्रोच रहता है, वो गेम को जितना हो सके उतना ज़्यादा डीप ले जाने की कोशिश करते हैं, क्योंकि उन्हें अपनी एबिलिटीज़ पे भरोसा है कि वो पेनल्टी शूटआउट में ले जाकर गेम को अपने पाले में खींच लेंगे।
लेकिन अगर मैं आज के गेम की प्लेइंग इलेवन की बात करूं अर्जेंटीना की, तो उनके पास देखो अकूनिया नहीं है, तो उनका जो सबसे स्ट्रॉन्ग एरिया था लेफ्ट बैक पे, या फिर मैं ये कहूँ लेफ्ट साइड पे जो उनका सबसे बेहतरीन प्लेयर रहा है अभी तक इस टूर्नामेंट में, वो आज के गेम में आपको नहीं दिखेगा। मोलिना ने पिछले गेम में गोल स्कोर किया था, तो मोलिना की परफॉर्मेंस पहले गेम के बाद, या फिर मैं ये कहूँ जब से उन्होंने मैक्सिको वाले गेम में स्टार्ट किया उसके बाद से लेकर अभी तक की परफॉर्मेंस उनकी बहुत शानदार है। पोलैंड के अगेंस्ट उनका जो असिस्ट आया था, उसके बाद अगर मैं बात करूं यहाँ पर उनकी मिडफील्ड की, तो एंजो फर्नांडिस ने मैक्सिको के अगेंस्ट गोल मारने के बाद से पीछे पलट के नहीं देखा है, उन्होंने पैराडाइज की जगह अपना नाम सेटल इन कर लिया है। और देखो यार, वर्ल्ड कप की टीम वो बेहतरीन नहीं है जो बड़े बड़े नामों से बन के बने। वर्ल्ड कप की टीम या वर्ल्ड कप जीतने वाली टीम ऐसी होनी चाहिए जो बहुत ही यूनिटी के साथ खेल रही हो। हमने देखा है कि पिछले वर्ल्ड कप में अगर क्रोएशिया आगे तक गई थी, या इस वर्ल्ड कप में क्रोएशिया और मोरक्को जैसी टीमें यहाँ तक आई हैं, तो उनके पीछे कोई एक प्लेयर या दो प्लेयर नहीं है, उनके पीछे पूरे ग्यारह प्लेयर का कंट्रीब्यूशन है। और यहाँ पर अभी अर्जेंटीना भले कितना भी अच्छा खेल रही हो, लेकिन उसके बावजूद हर किसी की निगाहें lionel messi पर रहती है, क्योंकि अगर lionel messi परफॉर्म नहीं कर रहे हैं तो अर्जेंटीना का गोल नहीं निकल कर आता है। आपने देखा कि भले ही पोलैंड के अगेंस्ट पेनल्टी जरूर मिस कर दी थी, but Lionel Messi was the best player on the pitch. पिछले गेम में भी आपने देख लिया lionel messi ने जिस तरह की परफॉर्मेंस दी है नेदरलैंड्स के अगेंस्ट, वो दिखाता है कि कितना ज़्यादा अभी भी डिपेंडेंसी है messi के ऊपर, चाहे वो पेनल्टी हो, चाहे वो फ्री किक हो, चाहे आपकी जो असिस्ट निकाला था मोलिना के लिए, या फिर जो क्रूशियल क्रंच मोमेंट में उन्होंने शूट आउट में जाकर पहली पेनल्टी लेने की रिस्पॉन्सिबिलिटी ली थी। तो अब देखो यहाँ पर ना एक चीज़ हमें समझनी पड़ेगी कि आज के इस गेम में प्रेशर अर्जेंटीना के ऊपर ज़्यादा होगा, क्योंकि उनको अपनी हाइप लिव अप करनी है। यहाँ पर इतने बड़े बड़े नामों के एलिमिनेशन के बाद क्रोएशिया इस मैच में भी एज एन अंडरडॉग जा रही है और फेवरेट्स के तौर पर नहीं उतर रहे हैं। बहुत सारे लोग ये कहेंगे कि ऐसा नहीं है, जब एक टीम ब्राज़ील को हरा कर आ रही है तो वो फेवरेट्स हैं। मैं आपकी बात कुछ हद तक मान भी लूं, लेकिन फिर मुझे ये भी बोलना पड़ेगा कि अगर सामने वाली टीम में lionel messi, लॉटोरो मार्टिनेज, सामने वाली टीम में अगर Otamendi, Cristian Romero, Lisandro Martinez, ये सारे प्लेयर्स हैं, रॉड्रिगो दे पॉल जैसे प्लेयर्स हैं, तो फिर वो टीम ज़्यादा चांस रखती है मैच जीतने का, उनकी हाइप ज़्यादा होगी। लेकिन अगर मैं यहाँ पर मिडफील्ड की बात करूँ तो अर्जेंटीना की मिडफील्ड थो-, थोड़ी मुझे वीक लगती है, क्योंकि क्रोएशिया की मिडफील्ड में ब्रोजोविच की परफॉर्मेंसेस पूरे वर्ल्ड कप में, modric तारीफ करने की जरूरत भी नहीं है भाई, सबको पता है who Modric is, and Kovacic, इन तीनों ने मिलकर जिस तरीके से अभी तक टूर्नामेंट में, चाहे हम बेल्जियम वाले गेम में बात करें, मिडफील्ड डोमिनेट कर, करी थी, और खासकर अभी तक की पूरे वर्ल्ड कप की हाईलाइट थी, उन्होंने जिस तरीके से ब्राज़ील को आउट क्लास किया था, आउट नंबर किया था मिडफील्ड में, डोमिनेट किया था उनको मिडफील्ड में, तो वो एक बहुत बड़ा आज के इस गेम में डिफरेंस क्रिएट करेगी कि आखिरकार रॉड्रिगो दे पॉल की इनपुट कितनी आएगी, मैकेलिस्टर को स्टार्ट मिलता है या नहीं मिलता है, एंजो फर्नांडिस की जगह क्या पैराडिस को लाया जाएगा एक्सपीरियंस के बेसिस पर, या एंजो फर्नांडिस को ही मौका दिया जाएगा उनकी परफॉर्मेंसेस के बेसिस पे। अब यहाँ पर एक टॉपिक ऑफ डिस्कशन ये भी होगा कि क्रोएशिया इतना इतना ज़्यादा लो ब्लॉक खेलती है, इतना ज़्यादा वो डिफेंसिवली सॉलिड है, तो आज के इस गेम में नंबर नाइन की पोजीशन पे कौन खेलेगा? क्या राइट विंग पर हम देखेंगे messi को, क्योंकि अगर आप मैकेलिस्टर को मिडफील्ड में डाल रहे हो, मैकेलिस्टर, एंजो फर्नांडिस और रॉड्रिगो दे पॉल की मिडफील्ड खेल रही है आपकी, तो क्या आप अपने अल्वारेस को राइट लेफ्ट विंग पे डालोगे और आपके लॉटोरो मार्टिनेज को सेंटर फॉरवर्ड की तरह स्टार्ट करोगे? तो देखो यार, messi का नंबर टेन पर खेलना इसलिए ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि बॉल प्रोग्रेशन Argentina का बहुत क्रूशल होने वाला है इस मैच में अगर वो गेम जीतना चाहते हैं। और अगर बॉल नहीं चलेगी तो हाल वही होगा जो Argentina ने होता हुआ देखा होगा ब्राज़ील का, जहां नेमार को बार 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 ब्लॉक किया जा रहा था, पासिंग लेन सारी ब्लॉक करके रखी थी, बायलन एंट्रीज पे रोक लगा रखी थी। क्रॉसिंग गेम Argentina अगर करना चाहेगी तो उत-, उस पर उतना आउटपुट निकाल नहीं पाएंगे क्योंकि एरियली डोमिनेंट प्लेयर्स उनके पास बहुत ज़्यादा हैं, चाहे वो लॉवरन हो, चाहे वो आपके जॉस्को गार्डियोल हो, चाहे आप बॉर्ना सोसा की बात करें, चाहे आप उनकी मिडफील्ड में ब्रोजोविच की बात करें, तो वर्क रेट बहुत शानदार है। क्या आज के गेम में हमें लॉटोरो मार्टिनेज को स्टार्ट देना चाहिए क्योंकि उनका होल्ड अप प्ले बहुत शानदार है, या फिर हमें अल्वारेस के करंट रन ऑफ फॉर्म के बेसिस पर उनको ही मौका देना चाहिए? तो देखो यार, अगर मैं अपनी टीम सेलेक्ट कर रहा हूं तो मैं आज के गेम में, बहुत सुनने में अजीब लगेगा, बट मैं आज के गेम में लॉटोरो मार्टिनेज को स्टार्ट देना ज़्यादा प्रेफर करूंगा क्योंकि आपको गेम का टेम्पो कंट्रोल करने वाला प्लेयर चाहिए और अगर लॉटोरो मार्टिनेज होगा तो फिजिकल जो एक नेचर है गेम में जो मिसिंग रहता है हमेशा Argentina की साइड के लिए, वो देखने को हमें मिलेगा। प्लस आज के गेम में डी मारिया का खेलना बहुत ज़रूरी है क्योंकि Di Maria is a big game player और आपको इस गेम में सबसे ज़्यादा ज़रूरत पड़ने वाली है अपने मैच विनर्स की। आप सिर्फ messi के भरोसे नहीं जा सकते क्योंकि अगर messi को रोक लिया, जो कि इस वर्ल्ड कप की अभी तक की कहानी देखूं अगर मैं, तो पॉसिबल नहीं दिख रहा मुझे कि उनको रोकना आसान है। बट अगर खुदा ना खास्ता अगर ऐसा हो गया तो फिर किसकी तरफ देख सकती है उस एक गोल के लिए, उस एक मोमेंट के लिए जहां पर Argentina को वो प्रॉब्लम से निकाल के आगे लाके खड़ा करेंगे। तो देखो यार, अगर मैं अपना प्रेडिक्शन दूं इस गेम का तो I would definitely want to see Argentina going into the finals rather than Croatia going into the finals, क्योंकि क्रोएशिया अगर जाती भी है तो एक थकी हुई क्रोएशिया होगी। दो पिछले मैचेस में वो पेनल्टी शूटआउट खेल कर आए हैं और इस मैच में भी वो सेम अप्रोच के साथ आएंगे। अगर पेरिसिच कोई मोमेंट प्रोड्यूस कर दे, क्रेमारिच कोई या पेटकोविच कोई मोमेंट प्रोड्यूस कर दे तो बात अलग है, लेकिन ज़्यादा चांसेस इसी के हैं कि वो गेम को ज़्यादा डीप ले जाने की कोशिश करेंगे और अल्टीमेटली उनका तो जो मेन टारगेट होगा कि पेनल्टी शूटआउट तक ले चलो और वहाँ पर जो होगा वो देखा जाएगा। लेकिन अगर Argentina जितना वेट करेगी पहले गोल के लिए, जितना ज़्यादा वो स्ट्रेच करेंगे गेम को, तो उतनी ज़्यादा उनकी दिक्कतें बढ़ जाएंगी, क्योंकि Argentina हमेशा हमने देखा है अंडर प्रेशर क्रम्बल कर जाती है बड़े मैचेस में।
वो अगर मैं सिर्फ उनकी को-, कोपा अमेरिका वाली कैंपेन हटा दूं तो पिछले वर्ल्ड कप्स की जो कहानी रही है वो हमेशा बड़े-बड़े नामों के अगेंस्ट या फिर या कहूँ कि बड़े-बड़े मैचेस में, प्रेशर वाले मैचेस में हमेशा क्रम्बल कर जाते हैं। और बात वही आती है कि फिर दुनिया सारी ची-, बात ये करती है कि messi ने क्या किया, बट फुटबॉल सिर्फ एक प्लेयर के अराउंड you know नहीं चलती है। वो प्लेयर परफॉर्म कर रहा है, वो प्लेयर परफॉर्म करता आ रहा है, लेकिन जब आप सेमीफाइनल में आ जाते हो और जब आप फाइनल में जाने की उम्मीद लगाए बैठे हो या फिर आप वर्ल्ड कप जीतने की उम्मीद लगाए बैठे हो, तो आपके हर एक प्लेयर का कॉन्ट्रीब्यूशन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो मेरे लिए आज की इस अर्जेंटीना की टीम का स्कोर प्रेडिक्शन कर पाना मुश्किल होगा, but this is not going to be an easy fixture for Argentina. Croatia नाको चने चबवा सकती है। मिडफील्ड तो I am guessing कि अगर अर्जेंटीना ने अपना कॉम्बिनेशन सही नहीं बिठाया, अगर उन्होंने रॉड्रिगो दे पॉल की परफॉर्मेंस नहीं निकलवा पाई, क्योंकि आज की इस मिडफील्ड में सबसे इंपॉर्टेंट रोल रॉड्रिगो दे पॉल का होगा जब वो ब्रेक करेगा गेम को, जैसे ही वो messi को आगे बॉल रिलीज करने की कोशिश करेगा, क्योंकि आप जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी कैपिटलाइज करने की कोशिश कर, करोगे क्रोएशिया की इस, इस बैकलाइन के सामने, क्योंकि आपको अगर स्पेस मिल रहा है तो आपको स्पेस को यूटिलाइज करना है और स्पेस में सबसे बेहतरीन प्लेयर आपका कौन है, that is Lionel Messi. But देखते हैं आज के गेम में क्या होगा। आप लोग बताइए कमेंट सेक्शन में कि आपके हिसाब से कौन आगे जाना डिजर्व करता है या फिर किससे आपकी एक्सपेक्टेशंस ज़्यादा हैं। messi फैंस का मैं समझ सकता हूँ, they want Messi to go through, even I want Messi to go through and you know to win the World Cup, but at the same time जैसे अभी तक वर्ल्ड कप की कहानी रही है, प्रेडिक्शन दे पाना इस मैच में भी बहुत मुश्किल है। बट अगर मैं दिल की ब-, बात कहूँ या फिर मैं ये कहूँ कि मैं किसको चाहता हूँ वर्ल्ड कप के फाइनल में देखना, तो it is Lionel Messi's Argentina. And, uh, Luka Modric के बारे में भी हम ये बात कह सकते हैं, लास्ट वर्ल्ड कप है, जिस तरह से कैरी करके आए हैं पिछले दो वर्ल्ड कप में, he also deserves a shout in the World Cup final. तो I won't be disheartened अगर लूका modric क्वालिफाई करके जाते हैं या फिर लूका modric की टीम हरा देती है अर्जेंटीना को आज, तो वो एक मेरे लिए सरप्राइज की तरह नहीं है, क्योंकि मैं इस वर्ल्ड कप में ऑलरेडी बहुत सारे सरप्राइजेस देख चुका हूँ। And if you are new to this channel, kindly subscribe. We are on our way to complete 42K। अगर हम वर्ल्ड कप खत्म होने से पहले 45 के कर लेंगे, जो कि अनरियलिस्टिक ड्रीम है, बट सब कुछ आपके हाथ में है। तो please kindly like this video, comment down below about your prediction and subscribe to one MUFC.